एक चातर को कुछलने के बाद कई किलोमेटर तक ट्रक खीच कर ले गया, एक चातर की मोद दो घायल चातरों को अस्पताल में भरतिक रहा गया, लोकल पुलिस और PCR को आने में गंटा लगया, बाद में इन पुलिस कर्मियों को अपनी पोल खुलती देख, मीडिया को एतराज करने लगी, पर पबलिक ने पुलिस को कोसा और विरोज जताया, यह सड़क है नरेला इंडिस्ट एरिये को अल्ली पुर से जोड़ने वाली, नरेला इंडिस्ट एरिये के पास पुलिस कलोनी में डियवी स्कूल है, डियवी स्कूल में तीन छातर चुट्टी के बाद रही थी लेकिन कई दिर तक सुनसान रोड होने के कांड उस रस्ते पर PCR भी नहीं पहुंची पुलिस और PCR यदी वक्त पर पहुंचती उस चातर को बचाया जा सकता था ट्रक ड्राइवर गटना होते ही मोके पर ट्रक चोड़कर फरार हो गया दूसरे दो चातरों को भी कुछ चोटे आई हैं जिसके बाद उन्हें नरेला के सत्यवादी राजा हरिश चंदर अस्पिताल में भरती करा दिया गया है मिर्तक चातर तनिक्स अलिपूर का रहने वाला था और नरेला के डियवी स्कुल में पढ़ता था चुटी के बाद अपने घर अलिपूर लोट रहा था अलिपूर थाना पुलिस ने सव को पोस्माटम के लिए भेज दिया है और ट्रक को अपने कबजे में लेकर आरोपी ट्रक ट्राइवर की तलास में जुटी है स्कुटी चला रहा है चातर बलकि नावालिक है उसके पास लैसेंस था या नहीं यह जांच का वीश है लेकिन कहीं ना कहीं ट्रक की बड़ी लापरवाई ने चातर की जान जरूर ले लिए और हमारे गली में ही राते हैं शुटी अब किया करते हैं चुटी अब है इस्टूडेंट है को शुटी बाता रहे हैं पर लेकिन अमने तो एक पेशन्ट को देखा है वो बिलकुल डेड़ बोटी है कुछ लग गा है ट्रक से एक्सिडेंट हुआ है कि अगे पड़ी ही कि कुंसे है अलीपूर में है यह रही घुझ सेंड की सो काले मिली है तो मठों में त21 तुरंट आ गया है टैम देख सकते हो आप प्ल कली तीन इसमें आगशा रहें है जिनमें से एक बल्क डेड़ है दो मतलग dezeوق fan सब्सक्राइब करें और इस्टूडेंट की बदा रहे हैं सरयां पर